नमस्कार, आपका हमारे चैनल Latest Job Update में स्वागत है। आज की वैकेंसी का notification मैं लेकर के आया हूँ। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा संविदा कर्मियों का जो है ये पोस्ट निकाला गया है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए पोस्ट दिया गया है। तो इस पोस्ट से संबंधित विषय में आयु, एज वगैरह के बारे में बात करने के लिए तो पहले मैं आपसे आग्रह करना चाहूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड रिलेटिव के साथ शेयर करें, ताकि आने वाले समय में इसी तरह के लेटेस्ट जॉब अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें। तो notification में हम लोग आ जाते हैं। यहाँ पर बताया कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा विज्ञापन संख्या छः दो हज़ार बाईस सहायक बिहार लोक सेवा आयोग पटना के द्वारा निकाला गया है। इसमें कहा गया है कि बिहार लोक सेवा आयोग पटना के कुल चवालीस पदों पर नियुक्ति हेतु दिनांक छः सितंबर दो हज़ार बाईस को विज्ञापन प्रकाशित किया गया था। उक्त विज्ञापन में सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प ज्ञापांक एक हज़ार तीन दिनांक बाईस जनवरी इक्कीस द्वारा प्रावधानिक संविदा कर्मियों को नियमित नियुक्ति में अधिमानता दिए जाने के आलोक में केवल विधिवत नियोजित सहायक के पद पर कार्यरत संविदा कर्मियों से दिनांक छः सितंबर 2022 को प्रकाशित विज्ञापन में निम्नांकित संशोधन के साथ पुनः ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यानी कि पहले जो आपका संविदा कर्मियों के लिए निकाला गया था छः सितंबर 2022 को विज्ञापन, उसमें संशोधित करके फिर से दोबारा निकाला गया कुछ पोस्ट के लिए। तो ऑनलाइन आवेदन जो है भरने का वो डेट निकाला गया है चवालीस पदों के लिए, वो आपका चौदह दिसंबर 2022 से स्टार्ट होगा और ऑनलाइन आवेदन भरने का डेट जो है वो इक्कीस दिसंबर 2022 अंतिम डेट रखा गया है। शैक्षणिक योग्यता में इसमें अगर बात की जाए तो शैक्षणिक योग्यता के बारे में आपका दिया गया है, किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री यानी ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। आवेदन प्राप्ति हेतु निर्धारित अंतिम तिथि तक आवेदक को स्नातक का डिग्रीधारी होना अनिवार्य है। यानी कि आप जो ऑनलाइन फॉर्म का अंतिम डेट इक्कीस दिसंबर 2022 तक ग्रेजुएशन पास कर लेना अनिवार्य है, तो ही वे आवेदक फॉर्म को भर सकेंगे। उम्र सीमा की बात की जाए तो एक अगस्त 2022 को न्यूनतम इक्कीस वर्ष होना चाहिए। अधिकतम पुरुष सैंतीस वर्ष, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुष एवं महिलाओं के लिए चालीस वर्ष रखा गया है। अनारक्षित महिलाओं के लिए चालीस वर्ष एवं अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति पुरुष एवं महिलाओं के लिए बयालीस वर्ष रखा गया है। तो ये हो गया एज के क्राइटेरिया के बारे में। संविदा नियोजन के फलस्वरूप किए गए कार्य की अवधि के समतुल्य अवधि की छूट अधिकतम उम्र सीमा में दी जाएगी। किसी कार्यरत वर्ष के अंश के इसमें भी शामिल किया जाएगा। अधिकतम उम्र सीमा में छूट का दावा करने की तिथि में सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र जमा करना अनिवार्य होगा। यानी कि यदि आपको उम्र सीमा में अधिकतम छूट चाहिए तो जैसे कि S T, S C, O B C वगैरह रहते हैं तो वो लोग अपना अपना कास्ट सर्टिफिकेट वहाँ प्रस्तुत करके अपने उम्र में दावा कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बताया कि विज्ञापन की कंडिका चयन प्रक्रिया के बारे में बताया गया कि संविदा के आधार पर पूर्व में अभ्यर्थी द्वारा प्रतिवर्ष की गई संतोषजनक सेवा के लिए अधिकतम पाँच अंक प्रतिवर्ष की दर से अधिकतम पच्चीस अंकों की अधिमानता जो कि किसी वर्ष के अंश के लिए कार्य दिवसों की संख्या में पाँच गुना करने के पश्चात तीन सौ पैंसठ से भाग देकर प्राप्त अनुपात अंक में जोड़ा जाएगा, दी जाएगी। यानी कि आपको संविदा के आधार पर जो आप काम करेंगे पहले साल के लिए, उसमें से कुछ अंक आपको दिया जाएगा, अधिकतम पाँच पच्चीस अंक आपको दिया जाएगा, तो वो आपको कार्य दिवस के हिसाब से जोड़ करके बताया जाएगा उसमें। तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो इस अंक के आधार पर ही आपकी सिलेक्शन की जाएगी और आपका अंक दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर बताया कि उक्त वर्णित उम्र सीमा में शिथिलीकरण एवं कार्य अनुभव के आधार पर नियुक्ति में अधिमानता का लाभ सिर्फ उसी पद पर नियमित नियुक्त में दिया जाएगा जिस पद पर संविदा नियोजन के तहत कार्य किया गया हो। यानी कि आपने पहले भी संविदा नियोजन के तहत आपने जो पहले कोई कार्य किया है तो जूनियर क्लर्क के लिए जो यहाँ पर एप्लीकेशन का निकाला गया है, तो इसी के लिए ही आपका सॉरी इसी के लिए ही आपका जो है वो आपका नियुक्ति की जाएगी। उपयुक्त सुविधाएं केवल विधिवत नियोजित कर्मियों के द्वारा दी जाएगी। दैनिक वेतनभोगी कर्मियों एवं बाह्य सेवा प्रदाता में से सेवा प्राप्त करने से संबंध में लागू नहीं होगी। शैक्षणिक योग्यता एवं योग्यता से दावा संबंधित सभी प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक निर्गत होना चाहिए, अन्यथा उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। यानी कि इस जो भी शैक्षणिक योग्यता आपका ग्रेजुएशन लेवल का मांगा गया है वो फॉर्म का लास्ट डेट भरने तक में कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो ही आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे, और नहीं तो फॉर्म फिल नहीं कर पाने की स्थिति में या फिर अपेयरिंग होने की स्थिति में आपका फॉर्म को रद्द कर दिया जा सकता है। प्रारंभिक शिक्षा के आधार पर मुख्य परीक्षा के लिए चुने जाने वाले उम्मीदवारों की संख्या कुल संसूचित रिक्तियों की दस गुनी होगी। मुख्य परीक्षा के प्राप्तांक एवं कार्य अनुभव के अधिमानता के आधार पर ही आरक्षण कोटिवार मेधा सूची तैयार की जाएगी। यानी कि आपकी जो प्रारंभिक परीक्षा ली जाएगी, प्रारंभिक परीक्षा के आधार पर ही मुख्य परीक्षा आपकी ली जाएगी। मुख्य परीक्षा जो रहेगा वो आपका चुने हुए अभ्यर्थियों के दस गुना तक ली जाएगी। उसके बाद मुख्य परीक्षा होने के बाद आपका प्राप्तांक मुख्य परीक्षा का और कार्य कार्य अनुभव पहले से किया हुआ के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, उसके हिसाब से ही आपको सिलेक्शन किया जाएगा। साथ ही साथ बताया गया कि वैसे अभ्यर्थी जो पूर्व में दिनांक 6 सितंबर 2022 को प्रकाशित विज्ञापन में आलोक में आवेदन कर चुके हैं, उन्हें दोबारा ऑनलाइन भरने की जरूरत नहीं है। से सभी इच्छुक विधिवत नियोजित सहायक के पद पर कार्यरत संविदा कर्मी संशोधित विज्ञापन के आलोक में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यानी कि जो आवेदक 6 सितंबर 2022 का जो विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा तो उसमें ऑनलाइन कर ले, दोबारा उसको इस बार ऑनलाइन करने का जरूरत नहीं है। साथ ही साथ अभी जो ऑनलाइन करेंगे वो सहायक के पद पर जो कार्यरत संविदा कर्मी है संशोधित विज्ञापन में फिर से ऑनलाइन कर सकते हैं, यदि ऑनलाइन उन्होंने ऑनलाइन पहले नहीं किया है तो। उपयुक्त विज्ञापन के संबंध में अधिक जानकारी के लिए B P S C dot B I dot N I C dot in पर दिया गया है। यानी कि जो शॉर्ट नोटिस आपके सामने दिया गया इसका डिटेल आपको साइट में जाने के बाद भी पता चलेगा। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रक्रिया प्रारंभ करने से पूर्व वेबसाइट पर विज्ञापन और ऑनलाइन भरने हेतु आवश्यक विस्तृत निर्देशों को भली भांति पढ़ लेंगे। यानी कि आप जो ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उस वो आप भली भांति पूर्वक इसका जो भी डिटेल वगैरह है, सूची वगैरह, एजुकेशन क्वालिफिकेशन पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, उसके बाद ही फॉर्म भरेंगे। क्योंकि ऐसा होता है कि अब एप्लीकेशन फॉर्म सही से नहीं भर पाने की स्थिति में आवेदन का जानकारी सही से, notification का जानकारी बिल्कुल भी सही प्रकार से नहीं के कारण वो गलती कर बैठते हैं। तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो बिहार लोक सेवा आयोग से संबंधित जो ये विज्ञापन निकाला गया था संविदा कर्मियों के लिए, तो उसके बारे में मुख्य तथ्यों को मैंने बनाने का प्रयास किया है। यदि इसका डिटेल notification भी मेरे पास आता है तो इसके लिए भी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।